हमस्कार दोस्तों मैं ओम प्रकास ओसर ये जो है आदिवासी महसो 36 गड़ है रायपूर है और यहां रायपूर की 36 गड़ की कला संस्कृती का जो काम है वो आपको देखने को मिल रहा है साथ में रोजगार सी जुड़ी हुई चीजें देखने को मिल रही है और जैसे मैं कहते रहता हूं कि 36 गड़ की महिलाएं बहुत काम करती हैं तो 36 गड़ की महिलाओं में से जो काम बहुत काम करती उनमें एक काम ये भी है कि हत करगे पे भी काम करती हैं क्या नाम है दीदी आपका स्रस्वती देवांगार और गाउं कुन से बिलाईगार बिलाईगार अच्छा तब बिलाईगड में कतका जन करते हैं कामला बहुत जने करते हैं बहुत लोग करते हैं आप कितने साल से कर रही हैं हम बच्पन से कर रहे हैं और यह पुस्तैनी काम है कोसा से जुड़ा हुआ और यह समुदाय हमारे यहां करती है पुरा समुदाय भी करती है और समुदाय के के लोगों को भी ट्रेनिंग दी गई है ओलो भी करने लगे हैं कही जगा पर मैंने देखा तो यह तो थागा है यह कहां से उपलफ्ट होता है आप फ्लेशा लतिंगर आज और ऍसाम से और इससारे कारिक वाले हैं उनों वह भी खरिते हैं और लोकल इसको बनाया भी जाता है आछा उसे भी खरीते हैं उनसे भी खरीते हैं तो विलेजगढ़ा गाओं में तुहर की कोप कुनों गाओं नाइब लेजगढ़ा रहे विलेजगढ़ा रहे अच्छा अभी जीला हो गया भी बिलाई गाड़ शारंगर उसकी बहुत-बहुत बनाई और यह नए टेकनिक से जो चर्खा है य अभी एक बार बना लिए हैं तो फूरा आजीवन चलेगा अच्छा अभी यह दीदी क्या कर रही है और यह धागा निकालके अब वह इसमें बाना के लिए उसको लपिट रही है अच्छा इसको कैसे चलाते हैं जरह चला के दिखाए तो चलात क्या नाम है बेटे का भास कर अच्छा तो यह यह ऐसे फस्ते जाता है यह कोसा की साड़ी है अच्छा प्रक्राइब यह उसमें जाता है हां उसके जाने के बाद इसमें अच्छा वो उसको इसके फसाएंगे आप देखेंगे क्या दिखा दो देखो फसा तो दीदी फर बहर काना वर पाने तुम है अब पूरा प्रोसेस ही दिखा दे रहे नहीं ठीके तभी तो आप समाज आएगा तो ट्रेनिंग रेनिंग घलो दे तो वहां गया नए ट्रेनिंग नहीं हम लों क्या इनको ना ट्रेनिंग आपको ही सिखना चाहेगा ना वो इतना जल्दी नहीं सिख पायागे इसको वाच्पर से यह मैं दबा के रखाऊं इदा अच्छा यह फसा रहे ना यह यहां से धागा अब वहां जा रहा है यसे तैयर हो जाता है अवजिय तैयार यह जाएगा यह जो भाईया पकड़ है ऐसा थागा तैयार हो दैकर फिन नरी व सब्सक्राइव नरी इसको डाला जाता है अच्छा नरी फसादे कर में हाँ इसको ऊच्छल कने मरी यहांस है इसको लखंगा बीसमें से डाल के लो इसको टैस्सकत है इसके यह यह वह वेस्ट है इस्दैशन वह सब्सक्राइब इसको बाना बोलते हैं बाना बोलते हैं इसको जो काना है ये बाना है चलते जाता है शाड़ी बनते जाता है चला तो पुष्टाम हम देख रहे हैं यह आपको किश्नी उपलब्द कराया यह यह लगण पूष्टाइनी वाला हम लोग काम है दादा पर दादा कनोग करते आ रहे हैं लेकिन वह पूराना वाला था ना वह जमिन में गड़ी आके होता था होता था इसको हम आज कल के डिजाइन में इसको बनाया है उपर वाले और एक लकड़ी उधर मैं देख रहा हूं वो क्या है यह इसको क्या साड़ी बोलेंगे यह एंठ आपके बनाया हूए मटेशा तरह बताएए इधरह आपके बवगए इधर हुआ है अलग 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 है यह को से का जी क्या रेट है इसका पांच जार की है अच्छा यह इसमें कलर अलग है रेट सब का पांच जार है हम लोग खेंडें का जो सबसक्ता है और अपूंट है रहां जैसा मतलब मतलब अब जैसा पैटर्न फीर्ट चार्जेश अद्टाल जू यह जो है विविन का बढ़ जाता है अच्छा अर यह जो हम समाने को और देख रहे हैं यह कितने का है यह है यह शता है इसमें कि अधिया है इसमें का नजरा आता है यह पांच पाइडल का है जो दबाते हैं पाइडल से बना हुआ कपड़ा है यह दो पाइडल से तो यह मोटा मोटी रेट इस हिसाब से पढ़ेगा साडी का जेकेट का और कुछ है तो मेरे पास से सूट मिल जाएंगे एक सूट है यह वी कोसा का है यह सिल्क में है यह कोसा पर है यह कोसा है यह कोसा है अच्छा मोट साप्त है तो क्या की मत इसका यह त्रिप इसका पाच जार डिसकुंडिया के चार हजार की और यह वाली जो है कोसा रहो में 45 हो कि है इस परसेंट चूट के बाद 36 कि मैं 2015-16 में सम्मानिक बुन कर रहा हूं संद्विसाहुदास महंत ग्राम दिव भाक्त जो प्रसान प्रसार जो प्राप्त होता है गवर्मन्ट से तो 2018 में में मेरे प्रसमान किया गया था उसमें श्रीपण नारियल और एक लाख रुपे भी मेरे कुम्लिया था तो यह हमारा 36 गड़ का ग्री उद्योग है और सारंगार बिलाईगार जानगीर चापा कोसे के लिए बहुत प्रसित है कोसे के वस्तर के लिए बहुत प्रसित है 36 गड़ और यह हमारी प्रसित्धी का एक नमुना था तो धन्यवाद मैं उम प्रकास ओसर वीडियो अच्छा लगा तो व का ले